हेलो प्यारे बच्चों, यूट्यूब की इस प्यारी सी दुनिया में मैं कपिल चौधरी आप सभी के लिए लेकर के आया हूं एक स्पेशल वीडियो, या फिर कह सकते हैं सुपर स्पेशल वीडियो। बच्चों, आज की वीडियो का नाम है Types of Hymen. अब Types of Hymen को समझने से पहले हम पहले ये समझ लें कि Hymen kya hota hai. बच्चों, Hymen एक तरीके से इसको एक मेम्ब्रेन कहा जाता है और ये मेम्ब्रेन Vagina के मुख पर, यानी जहां से वजाइनल ऑफिस शुरू होता है उसके मुख पर अवेलेबल होती है, यानी कि Vagina के माउथ पर जहां से उसकी ओपनिंग है। अब सवाल ये है कि इसको समझने के लिए हम कितना डीप जा सकते हैं, तो हमें थोड़ा सा समय पहले जाना पड़ेगा जब हम लोग फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में पढ़ रहे थे। बच्चों, आप लोग दो प्रकार के सिस्टम पढ़ते हो, एक इंटरनल सिस्टम और एक एक्सटर्नल सिस्टम। जब भी हम फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की बात करेंगे तो इसमें फीमेल एक्सटर्नल जेनाइटेलिया और फीमेल इंटरनल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का जिक्र जरूर आएगा। इंटरनल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में हम लोग यूट्रस यानी कि गर्भाशय के बारे में पढ़ते हैं, जहां पर नौ महीने तक बच्चा रहता है। दूसरा हम लोग ओवरी के बारे में पढ़ते हैं, जिसका नाम होता है अंडाशय, यानी जहां से ओवम यानी एग रिलीज होते हैं। नंबर तीन पे हम लोग पढ़ते हैं फैलोपियन ट्यूब, जहां पर फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस होती है, यानी मेल का स्पर्म और फीमेल का ओवम जहां पे मिलता है उस जगह को फैलोपियन ट्यूब का नाम दे देते हैं। उसके बाद में हम लोग पढ़ते हैं सर्विक्स को, जो कि Vagina को यूट्रस से डिफरेंशिएट मतलब अलग करने का काम करता है, अलग करने का रोल प्ले करता है। नंबर फाइव पे हम लोग पढ़ते हैं Vagina को। Vagina जहां से एक मेल बॉडी इंटरकोर्स करती है और अपने स्पर्म को इजैकुलेट करती है फीमेल बॉडी में। लेकिन सवाल यहीं ख़त्म नहीं हो जाते। जब फीमेल एक्सटर्नल जेनाइटेलिया की हम लोग बात करेंगे तो वहाँ पर लैबिया मेजोरा से लेकर के लैबिया माइनोरा, clitoris से लेके वजाइनल ऑफिस की ओपनिंग तक की हम लोग बात करते हैं। तो हम थोड़ा सा आपको प्रैक्टिकली समझाते हैं, प्रैक्टिकली मतलब विद डायग्राम समझाते हैं कि कैसे आपको ये समझना है कि क्या चीज़ें हैं। बच्चों देखो, ये हमारा जो है वो वल्वा का एक पार्ट है, है ना। ये एक तरीके से आप मानिए यहाँ पर Vagina है, लेकिन इस Vagina की हमने ओपनिंग अभी नहीं दी है। आप इसको समझिए यूरेथ्रा है, जहाँ से एक फीमेल बॉडी अपने यूरिन को यानी पेशाब को बाहर निकालती है, है ना। इसके ऊपर में clitoris होता है, उसके बारे में हम अभी जिक्र नहीं करेंगे। अब सवाल क्या है कि ये जो हमारा रिप्रोडक्टिव सिस्टम का बाहर वाला पार्ट है, यानी आपका वजाइनल ऑफिस है, इस वजाइनल ऑफिस में एक बिल्कुल छोटी सी मेम्ब्रेन होती है। आपको मैं समझाता हूँ। जैसे हमारा फीमेल का एक्सटर्नल जेनाइटेलिया है, मतलब मादा जनन तंत्र का बाहर वाला भाग, यानी कि योनि वाला भाग, इसको आप समझिए। तो योनि वाले भाग पर, योनि के मुख पर एक छोटी सी झिल्ली रहती है, बहुत पतली झिल्ली रहती है।
उस झिल्ली के बारे में आज हम लोग पढ़ रहे हैं कि आखिर उसका काम क्या है और वो किस तरीके से हमारे प्रयोग में आती है या फिर फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम या फिर फीमेल बॉडी के लिए वो किस तरीके से यूज़फुल है। उसके टाइप्स हम जानने की कोशिश करेंगे और कुछ मिथक हैं उनको भी हम तोड़ने की कोशिश करेंगे, शायद मेरी इस वीडियो से आप लोग समझ जाएं। तो बच्चों ध्यान दीजिए, Hymen आप लोग समझ गए होंगे। Vagina यानी कि योनि के मुख पर, उसके मुख द्वार पर एक छोटी सी झिल्ली यानी मेम्ब्रेन रहती है जो कि आपकी बहुत पतली झिल्ली होती है और वो लगभग सभी में अवेलेबल रहती है। कुछ समय के बाद कुछ में वो Hymen टूट जाती है यानी वो झिल्ली टूट जाती है और कुछ में वो अवेलेबल रहती है, कुछ समय बाद यानी कि आफ्टर मैरिज वो टूटती है। ठीक है, अब उसके बाद हम लोग बताएंगे कि ये आपकी है क्या। देखिए डेफिनेशन समझिए, Hymen is a thin piece of tissue. Hymen जो है वो टिश्यू का एक बहुत पतला पीस कह लीजिए, टुकड़ा कह लीजिए आप उसको, जो कि Vagina की ओपनिंग पर होता है। ठीक है, Vagina की ओपनिंग पर होता है। अब बहुत सारे मिथक हैं कि आ, किसी फीमेल बॉडी में Hymen नहीं है तो इसका मतलब उसने किसी के साथ इंटरकोर्स किया हुआ है या उसके कैरेक्टर पर उंगली उठाई जाती है। तो इसको हम थोड़ा सा क्लियर करने की कोशिश करेंगे। Types of Hymen में बच्चों हमारे पास हमारे पास डिफरेंट Type of Hymen है, यानी कोई भी फीमेल बॉडी के पास एक प्रकार का Hymen नहीं होता, उस पर लगभग चार या पांच प्रकार का Hymen होता है। उस चार या पांच प्रकार में Hymen को हम लोग समझाने वाले हैं वन बाई वन कि कौन सा Hymen किस तरीके का होता है। चलिए बच्चों, सबसे पहले हमारे पास आता है इम्परफोरेट Hymen. इम्परफोरेट Hymen kya hota hai? ये एक तरीके की ऐसी कंडीशन है जिसमें आपकी Vagina की कोई ओपनिंग ही नहीं होती। जैसे आप यहाँ पे Vagina समझिए, इसको मैं यूरेथ्रा का नाम दे रहा हूँ, ठीक है, इसको मैं यूरेथ्रा का नाम दे रहा हूँ। इस यूरेथ्रा के बाद यहाँ पर Vagina होनी थी, ठीक है, यहाँ पर ये वाला पार्ट है, यहाँ पर ये Vagina होनी थी, लेकिन यहाँ पर Vagina नहीं है, क्योंकि बच्चों ये एक ऐसी कंडीशन है एक फीमेल बॉडी की जो जन्म के पश्चात, यानी कि जब बच्चा बहुत छोटा होता है, बहुत छोटा मतलब जब जन्म के बाद की स्थिति होती है, उस स्थिति में हमारा जो फीमेल बॉडी का जो Hymen रहेगा वो इम्परफोरेट Hymen रहेगा। हालांकि प्यूबर्टी के टाइम पर जब भी उस बॉडी के अंदर प्यूबर्टी आएगी, यानी कि लगभग वो बारह तेरह चौदह पंद्रह साल का होएगा, उस टाइम पर ये डायग्नोज हो जाता है, यानी कि इसमें झिल्लियाँ बननी शुरू हो जाती हैं, यानी इसमें थोड़ा थोड़ा बहुत स्पेस बनना शुरू हो जाता है, जिससे कि आपका मेंस्ट्रुअल ब्लड निकल सके, है ना। तो पहले नंबर पे इम्परफोरेट आता है। पहले नंबर पे जो इम्परफोरेट Hymen है उसमें वो जन्म के समय का Hymen है, यानी उसमें कोई स्पेस नहीं होता है।
दूसरी बात मैं क्लियर कर देता हूँ, छोटे बच्चों में मेंस्ट्रुअल फ्लो नहीं होता और छोटे बच्चे इंटरकोर्स करने के लिए भी अवेलेबल नहीं होते। इसीलिए जो सज़ा है, जो पनिशमेंट है, है ना, जैसे बहुत सारे केसेस आप लोगों ने सुने होंगे कि छोटा बच्चा है उसके साथ रेप हो गया तो आ, उसकी डेथ हो गई, तो मतलब ये बहुत ज़्यादा पेनफुल हो सकता है छोटा, मतलब उस टाइम पे जो इम्परफोरेट Hymen होगा, इस इम्परफोरेट Hymen में कोई भी इंटरकोर्स के काबिल नहीं होता है, कोई भी इंटरकोर्स के पर्पज़ से नहीं होता, क्योंकि हो सकता है उसकी मृत्यु हो जाए, हो भी जाती है। बहुत लोगों की आपने देखा होगा जो छोटे बच्चे, बहुत जो कमबख्त लोग हैं, कमबख्त मतलब इसको कह सकते हैं जिन जो दरिंदे लोग हैं, वो कभी कभार ऐसी हरकत कर देते हैं। वही आजकल जो है बहुत बढ़िया सरकार हमारी चल रही है जिससे फांसी पे उनको लटकाया जा रहा है सीधा सीधा, तो वो चीज़ सबसे बढ़िया है। जब हम बात करेंगे माइक्रो परफोरेट की, क्योंकि जहाँ तक हम लोग मानते हैं कि ये आपका चाइल्डहुड वाला फेज़ है, इस चाइल्डहुड वाले फेज़ से प्यूबर्टी के फेज़ में जब हम लोग जाएंगे तो वहाँ पर माइक्रो परफोरेट की स्थिति बन जाएगी। अब माइक्रो परफोरेट क्या होता है? देखिए, माइक्रो का मतलब होता है बहुत छोटा। अब हम ये कह सकते हैं कि अगर हमारे पास कोई फीमेल वल्वा है, इसमें यहाँ पर ये Vagina है, तो इस Vagina में एक बहुत छोटा सा पोर यहाँ पे क्रिएट होगा जिससे कि मेंस्ट्रुअल ब्लड केवल फ्लो हो सके, ठीक है। यानी यहाँ से हम लोग ये कह सकते हैं कि ये पूरा का पूरा फील्ड होता है और इस पूरे फील्ड एरिया में ये छोटा सा पोर होता है जिससे मेंस्ट्रुअल फ्लो हो जाए। ये प्यूबर्टी के बाद की स्थिति है, मतलब आप यहाँ इस इम्परफोरेट से माइक्रो परफोरेट में जा सकते हैं, यानी किसी फीमेल बॉडी की Vagina इम्परफोरेट से माइक्रो परफोरेट बन सकती है। ये बहुत छोटा सा स्पेस इसमें रहेगा, है ना। तो ऐसा कंडीशन जो माइक्रो परफोरेट का होगा उसमें एक बहुत छोटा सा पोर बनेगा जिससे कि फीमेल बॉडी केवल और केवल मेंस्ट्रुअल फ्लो सेक्रेट कर सकती है। इसका एक ड्रॉबैक है। अगर इसमें हम लोग कोई फीमेल बॉडी टेम्पन्स का यूज़ करती है या फिर इंटरकोर्स करती है तो ये आपकी माइक्रो परफोरेट की पूरी की पूरी जो एक आ, कह सकते हैं मेम्ब्रेन है उसको, उसका ब्रेकडाउन हो जाएगा, वो टूट जाएगा, ठीक है। ये तो था आपका पहला, यानी इसमें छोटी ओपनिंग होती है। उसके बाद सेप्टेट Hymen, सेप्टेट Hymen का एक अलग ही केस है, यानी पहले इम्परफोरेट से ये सेप्टेट की तरफ बढ़ेगा। यानी सेप्टेट में अगर हमारे पास हम कोई Vagina लेते हैं तो ये Vagina है और इस Vagina में दो छोटे-छोटे पोर क्रिएट हो जाएंगे, ठीक है, दो छोटे-छोटे पोर क्रिएट हो जाएंगे, यानी अब मेंस्ट्रुअल फ्लो इन दोनों छोटे-छोटे पोर से फ्लो हो सकता है। सेम सिचुएशन इसकी भी रहेगी कि अगर सेप्टेट Hymen रहते हुए किसी फीमेल बॉडी के साथ कोई इंटरकोर्स करने की प्रोसेस बन जाती है तो ये आपका सेप्टेट Hymen यहाँ से ब्रेक हो जाएगा, टूट जाएगा। उसके बाद में हम लोग क्रीबीफॉर्म यानी क्रिबिफॉर्म Hymen की बात कर रहे हैं, ये हमारा चौथा प्रकार है यानी फोर्थ टाइप है। इस फोर्थ टाइप में हम लोग कह सकते हैं कि हमारे पास छोटी छोटी यानी स्मॉल स्मॉल ओपनिंग्स होती है और इन स्मॉल ओपनिंग्स से भी मेंस्ट्रुअल ब्लड फ्लो हो सकता है। इन केस अगर ऐसा होता है कि इस दौरान भी हम लोग टेम्पन्स का यूज़ करें या फिर हम लोग फीमेल इंटरकोर्स का यूज़ करें तो ये पूरी की पूरी मेम्ब्रेन का ब्रेकडाउन हो सकता है, पूरी की पूरी मेम्ब्रेन जो है टूट सकती है। उसके बाद में हम लोग कहते हैं पैरस इंट्रोइटस Hymen. ये Hymen ऐसा है जो साइड में होता है। साइड में कैसे? ये थोड़ा इस तरीके से रहेगा, बीच में इसमें स्पेस पूरा रहता है, है ना। लेकिन यहाँ पर भी इंटरकोर्स करने में परेशानी होगी और इंटरकोर्स करने पर ये पूरा का पूरा Hymen इसका ब्रेकडाउन हो सकता है। हालांकि टेम्पन्स यूज़ करने में थोड़ी कम परेशानी होगी, उसको निकालने में कम परेशानी होगी, लेकिन बाकी जितने प्रकार मैंने आपको बताए हैं उनमें आप टेम्पन यूज़ कर सकते हैं, लेकिन निकालने टाइम आपको परेशानी क्रिएट हो सकती है, है ना। तो हमारे यहाँ पर Hymen को इतनी महत्वता क्यों दी जाती है? जैसा कि आप लोग समझते हैं कि किसी पर्सन की अगर कोई मैरिज होती है तो वो एक्सपेक्ट करता है कि कोई फीमेल बॉडी जो है उसके पास ये Hymen रहना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है। जब भी आप लोग कोई हार्डली एक्सरसाइज करते हैं, हॉर्स राइडिंग करते हैं, तो इस Female Hymen की जो मेम्ब्रेन है इसका टूटने का जो खतरा है वो बढ़ जाता है, यानी इसके ब्रेकडाउन का खतरा बढ़ जाता है। तो इसलिए जो हैवी एक्सरसाइज करता हो या फिर हॉर्स राइडिंग करता हो, साइकिलिंग करता हो, तो उसमें हो सकता है कि आपके Hymen जो है वो Hymen ब्रेकडाउन हो जाए, टूट जाए। तो ये कुछ मिथक हैं जो कि बने हुए हैं और इनको हमें तोड़ना है। इसी के साथ एक प्रोसेस और हाइमेनेक्टोमी हम लोग यूज़ करते हैं। जैसे बच्चों आप लोगों ने ट्यूबेक्टोमी और वैसेक्टोमी पढ़ा, वैसे ही आपका हाइमेनेक्टोमी है। यानी जैसे अगर किसी फीमेल बॉडी के पास, अगर किसी फीमेल बॉडी के पास Hymen है तो उस Hymen के ब्रेकडाउन के लिए डॉक्टर्स क्या करते हैं, जो गाय जो गाय गायनिकोलॉजिस्ट होते हैं वो क्या करते हैं, वो इसके टिश्यू को, टिश्यू के एक्सेस को हटा देते हैं, जिससे कि इंटरकोर्स करने में या फिर टेम्पन्स यूज़ करने में या फिर कोई और चीज़ यूज़ करने में परेशानी नहीं होती है। वैसे ऐसा बहुत ही माइनर फॉर्म में होता है, बहुत कम होता है, है ना, कि हमें ये प्रोसेस करानी पड़े, है ना। तो हाइमेनेक्टोमी एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें किसी भी फीमेल बॉडी के Hymen को, Hymen के टिश्यू को निकाल लिया जाता है और फिर वो बॉडी Hymen फ्री हो जाती है। यानी बहुत लोग, कुछ लोग हैं ऐसे जो डरते हैं कि भाई Hymen जो है ब्रेकडाउन होगा तो बहुत ज़्यादा पेनफुल होगा, तो इसलिए डॉक्टर की हेल्प से उसको रिमूव करा लिया जाए तो ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। लेकिन ऐसा नहीं है।
ये वैसे नॉर्मली भी हट जाता है, इसको कोई ज़्यादा ऐसा वो नहीं करना पड़ता है ना, लेकिन डॉक्टर्स कई बार यूज़ करते हैं, इसलिए कह रहा हूँ कि माइनर फॉर्म में होता है। बहुत लोग, मतलब सब लोग तो डॉक्टर के पास नहीं जाते हैं, कुछ लोग इंटरकोर्स के बाद इसको रिमूव ये अपने आप हो जाता है, है ना। कुछ लोगों का हॉर्स राइडिंग करने के बाद या कुछ साइकिलिंग करने के बाद ये ऑटोमेटिक रिमूव हो जाता है, है ना, क्योंकि इतना ज़्यादा ये हैवी नहीं होता है, बहुत ज़्यादा पतली एक मेम्ब्रेन होती है जो आराम से ब्रेकडाउन हो सकती है। तो आज की वीडियो में बच्चों इतना ही। I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आएगा। वीडियो अगर आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को शेयर कर दीजिए, साथ ही साथ वीडियो पर कमेंट करके हमें बताइए वीडियो आपको कैसी लगी, और चैनल को सब्सक्राइब करते बिल्कुल जाना और बेल आइकन प्रेस करना ताकि अगली वीडियो आप लोगों को टाइम से मिल जाए।